पुलिस थाना निवाई जिला टोंक में अवैद मादक पदार्थ के साथ दो मुल्जिम गिरफतार वा मुल्जिम के कबजे से अवैद मादक पदार्थ दो किलो 960 ग्राम गाजा बरामत टोंक पुलिस दिक्षक राजरसी राजवर्मा द्वरा प्रदत्य निर्देशों की पालना में थाना निवाई शेत्र में अपराधियों की धरपकड़ी भूम थाना इलाके में अवैद मादक पदार्थ रखने वालों पर निगरानी रखकर धरपकड़ा वियान के क्रम में अतरिक्त पुलिस दिक्षक गीता चोधरी वसंदीप सारस्वत बृत्ता दिकारी बृत्त निवाई के परिवेक्षन में छोटे लाल पुलिस निरिक्षक थाना दिकारी थाना निवाई के नित्रत में गठित बिशेस टीम द्वारा कारिवाई करते हुए दिनांक 21-23 को पुलिस थाना निवाई जिलाटों क कश्बा निवाई गस्त के दौरान अवैद मादक पदार्थ के साथ दो मुल्जिमान के कबजे से अवैद मादक पदार दो किलो 960 ग्राम गा रखे हुए शामान पर संदेह होने पर मन ऐसा चोंट में हमराही जापते की मदद से घेरा देकर उक्त दोनों व्यक्तियों को बैग सहित दिटेन किया वन नाम पता तो एक ने अपना नाम दिन द्याल स्वामी पुत्र छीतर दास्वामी जाती दादू पंथी स्वामी उम् नाम नंदलाल पुत्र देवलाल जाती गुर्जर उम्र 24 साल निवासी छाण वास सूर्या पुलिस थाना टोडा राय सिंग जिला टूंक हाल मालियों की धाणी मकान नंबर शंतामन अंठामन मदार पुरा पुलिस थाना मुहाना मंडिर जैपूर सहर होना बताया जिनके पा की हरे रंगे की पारदर्शी थैली में 1 किलो 400 ग्राम मादक पदार्थ गांचा मिला दूसरे व्यक्ति नंदलाल के बैग में हरे रंगे की पारदर्शी थैली में 1 किलो 560 ग्राम मादक पदार्थ गांचा मिला जिनके पास मिले मादक पदार्थ रखने का लाइसेंस नहीं ह होना पाया गया जिस पर उप्त दोनों ब्यक्तियों के पास मिले अवैद मादक पदार्थ गांजा दो किलो नौसो साट ग्राम को नियमार अंतरगधारा आठ बीस एंडी पीएस एक्ट में मुकदमा दर्शकर अनुसंधान चारी है टोक से हमारे समपाद्दाता सुभाष के इप हमारे समपाद्दाव नौस